Hello friends, welcome back with the new video. दोस्तों, अगर आप Paytm money यूजर हैं तो ये video आपके लिए है। Paytm money पे अगर आप ट्रेड करते हैं, Intraday ट्रेडिंग करते हैं, तो Intraday ट्रेडिंग में हो सकता है आपका लॉस होता हो। तो अगर आपको उस लॉस से बचना है तो आपको पता होगा कि आपको वहां पर stop loss order place करना होगा। अब ये stop loss order place कैसे करते हैं आज की इस video में वो मैं आपको बताने वाला हूँ। उसके पहले आपको बता दूं कि Intraday ट्रेडिंग करने के दो तरीके होते हैं। सबसे पहले हम लोग शेयर को बाय कर लेते हैं किसी कम प्राइस पे और बाद में जब शेयर ऊपर चला जाता है तब हम लोग उसे बेच देते हैं। तो यहाँ पर जो डिफरेंस आता है वो हमारा मुनाफा हो जाता है। इसके अलावा Intraday ट्रेडिंग करने का एक और तरीका है कि हम लोग ऊपर की प्राइस पे सेल कर दे और बाद में अगर शेयर नीचे आ जाए तब हम लोग नीचे जाके उसे बाय कर लें। तो यहाँ पर जो डिफरेंस होगा वो हमारा मुनाफा हो जाएगा। तो ये जो दूसरा केस बताया मैंने, इसे कहते हैं शॉर्ट सेलिंग। अब ये शॉर्ट सेलिंग करते कैसे हैं ये भी मैंने इस video में बता रखा है, और शॉर्ट सेलिंग के केस में stop loss कैसे लगाते हैं ये भी मैंने बता रखा है। तो video को पूरा देखिएगा और अपने लॉसेस को कम से कम करिएगा। तो चलिए जल्दी से video को शुरू करते हैं। उसके पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको video में कुछ समझ आता है तो प्लीज video को लाइक जरूर करना और कमेंट जरूर करना कि आपको video कैसा लगा। इसके अलावा अगर आपको नहीं समझ में आता है तो ये भी कमेंट करना कि आपको क्या नहीं समझ में आया, ताकि मैं आपको आपके सवाल का रिप्लाई दे सकूं। So guys, without wasting the time, let's get started.
दोस्तों अभी मैं आ चुका हूं अपने Paytm money ऐप के ऊपर एंड यहाँ पर पोर्टफोलियो में पोजीशंस टैब मैंने ओपन कर रखा है एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी Intraday की दो पोजीशन सभी एक्टिव है। तो Intraday करने के जो दो तरीके हैं, सबसे पहला कि खरीद लीजिए बाद में बेच दीजिए, वो भी हमने कर रखा है पेटीएम के केस में। और दूसरा तरीका जहाँ पर हम पहले बेच देते हैं और बाद में खरीद लेते हैं, यानी कि शॉर्ट सेलिंग करते हैं, वो हमने कर रखा है पंजाब नेशनल बैंक में। तो दोनों ही केस में stop loss कैसे लगाना है चलिए इसके ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले हम लोग अपना पेटीएम के केस में stop loss लगा लेते हैं। आप देख सकते हैं वहाँ पर लिखा है Paytm intraday quantity two multiplied by five forty one point nine five. तो मेरी एवरेज प्राइस है यहाँ पर five forty one point nine five. तो जैसे जैसे शेयर प्राइस ऊपर जाएगा पाँच सौ इकतालीस पॉइंट नौ पाँच से ऊपर पाँच सौ बयालीस, पाँच सौ तिरालीस, पाँच सौ पैंतालीस, तो मेरा प्रॉफिट होगा। लेकिन जैसे ही शेयर 541.95 से नीचे आएगा तो मेरा नुकसान होना शुरू हो जाएगा। तो अभी मैं चाहता हूं कि मेरा नुकसान ना हो, इसीलिए जैसे ही शेयर पाँच सौ इकतालीस पॉइंट नौ पाँच से नीचे आएगा, मान लीजिए करीबन पाँच सौ चालीस रुपये आएगा, तो मेरी पोजीशन को यहाँ पर क्लोज कर दिया जाए। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसी शेयर के ऊपर क्लिक करना है, एग्जिट के ऊपर क्लिक करना है। देन इसके बाद आप नीचे देखिएगा एडवांस ऑप्शन करके एक ऑप्शन मिलेगा आपको, आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर से आपको stop loss सेलेक्ट कर लेना है। Stop loss सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर अपनी ट्रिगर प्राइस फिल करनी है। करंट मार्केट प्राइस 542.50 चल रही है एंड हमने जो शेयर बाय किया था आपको याद होगा उसकी एवरेज प्राइस है 541.95। तो यहाँ पर हम लोग ट्रिगर प्राइस सेट कर देते हैं 538 मान लीजिए, यानी कि जैसे ही शेयर 538 के नीचे जाएगा हमारी पोजीशन जो है उनको क्लोज कर दिया जाएगा। तो 538 हम ट्रिगर प्राइस फिल कर देंगे और सेल प्राइस पे हम लोग मार्केट ही रहने देते हैं। आप कस्टम प्राइस लिखना चाहें तो आप कस्टम पे क्लिक करके अपना कस्टम प्राइस भी डाल सकते हैं, बट यहाँ पर हम लोग ऐसा कुछ नहीं करेंगे, हम मार्केट प्राइस पे ही इसे सेल करेंगे, बट हम ट्रिगर करा रहे हैं अपने ऑर्डर को 538 पे।
538 फिल करने के बाद आप स्वाइप टू सेल पे सेलेक्ट कर दीजिएगा और आपका ये पेटीएम के केस में आप देख सकते हैं stop loss order हमारा सेट हो जाता है। अभी मैं ऑर्डर टैब में जाता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिख के आ जाता है पेंडिंग में कि पेटीएम का एस यानी कि सेल का ऑर्डर यहाँ पर लगा हुआ है, जिसकी ट्रिगर प्राइस है 538। तो कुल मिला के करीबन चार रुपये पर शेयर का नुकसान लेके मैं पेटीएम से एग्जिट हो जाऊंगा, मेरी पोजीशन क्लोज कर दी जाएगी। तो ये तो था हमारा सबसे पहला केस जहां पर हम लोग शेयर को सबसे पहले बाय करते हैं और बाद में सेल करने का सोचते हैं। अभी मैं चलता हूँ अपने दूसरे केस के ऊपर। इसके लिए मैं क्लिक करता हूँ पोर्टफोलियो में। देन यहाँ पर आप देख सकते हैं Punjab national bank. Punjab national bank में साफ साफ देखिएगा लिखा है intraday quantity minus nine. Minus nine इसीलिए लिखा है क्योंकि सबसे पहले मैंने इनकी क्वांटिटीज़ को सेल किया है। Intraday में मैं सबसे पहले सेल भी कर सकता हूं और बाद में जाके बाय कर सकता हूं, यानी कि शेयर प्राइस जब नीचे जाएगा तब मेरा प्रॉफिट होना शुरू हो जाएगा। लेकिन अगर शेयर प्राइस आपकी एवरेज प्राइस से ऊपर जाने लग जाएगा तब आपको वहाँ पर नुकसान होना शुरू हो जाता है। इसीलिए यहाँ पर क्वांटिटी में आप देखिए लिखा है माइनस नाइन क्योंकि मैंने सबसे पहले इसे शॉर्ट किया है यानी कि सेल किया है। अभी यहाँ पर देखिएगा एवरेज प्राइस है हमारी पचपन रुपये पचास पैसे, यानी कि पचपन रुपये पचास पैसे पे मैंने इसे सेल किया है। तो शेयर प्राइस अगर पचपन रुपये पचास पैसे से नीचे जाएगा, मान लीजिए पचपन रुपये चला जाए, पचास रुपये चला जाए, तब मेरा मुनाफा हो जाएगा। लेकिन अगर शेयर प्राइस पचपन रुपये पचास पैसे से ऊपर चला जाएगा, मान लीजिए करीबन साठ रुपये चला जाएगा, तब वहाँ पर मेरा नुकसान होना शुरू हो जाएगा। इसीलिए मुझे अपने नुकसान को काटना है, अपने नुकसान को कम से कम करना है। तो यहाँ पर भी मैं क्या लगाऊंगा, एक stop loss. तो यहाँ पर कैसे stop loss लगाते हैं चलिए वो देखते हैं। इसके लिए हम लोग पंजाब नेशनल बैंक की पोजीशन के ऊपर क्लिक करेंगे, देन एग्जिट के ऊपर क्लिक करेंगे, देन वापस से हम लोग एडवांस ऑप्शन सेलेक्ट करके stop loss सेलेक्ट करेंगे। Stop loss order select करने के बाद आपको यहाँ पर अपनी ट्रिगर प्राइस फिल करनी है। जैसा कि आपने देखा कि मैंने इसे पचपन रुपये पचास पैसे पे सेल किया है और शेयर प्राइस जब ऊपर जाएगा यानी कि करीबन साठ रुपये की तरफ भागेगा तब मेरा लॉस होना शुरू हो जाएगा। इसीलिए पचपन रुपये पचास पैसे से बड़ी प्राइस के ऊपर मैं यहाँ पर एक अपना stop loss लगाऊंगा। मान लीजिए यहाँ पर हम लोग फिफ्टी सेवन रुपीज़ पे अपना stop loss लगा लेते हैं। तो जैसे ही शेयर प्राइस बढ़ते बढ़ते फिफ्टी सेवन पे जाएगा तो मेरे शेयर्स को बेच दिया जाएगा। तो पर शेयर मुझे यहाँ पर करीबन डेढ़ रुपए का नुकसान होगा। तो 57 सेट करके हम लोग सेलेक्ट कर देते हैं स्वाइप टू बाय, और ये हमारा ऑर्डर यहाँ पर प्लेस हो चुका है। अभी मैं आपको ऑर्डर टैब में दिखा देता हूँ। ऑर्डर टैब हमने ओपन कर लिया है। यहाँ पर भी आप देखो लिख के आ जाता है पंजाब नेशनल बैंक, बी लिखा है यानी कि ये बाय ऑर्डर है हमारा Intraday का नाइन क्वान्टिटी, और ट्रिगर प्राइस आप देख सकते हैं इसका क्या सेट है हमारा 57। तो 57 रुपीज़ पे हमने पंजाब नेशनल बैंक में अपना stop loss सेट कर लिया है। सो दोस्तों इस तरीके से हम लोग Intraday में अपनी बाय पोजीशन और शॉर्ट पोजीशन दोनों के केस में stop loss लगा सकते हैं।
तो गाइस आज के इस video में बस इतना ही। अगर आपका Paytm money पे Demat अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है, आप उस पर से क्लिक करके अपना Paytm money का Demat अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। जाते जाते video को लाइक जरूर करना। मिलेंगे आपसे एक और नई video के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।